पतरस लिख रहा है पहले पतरस दो अध्याय में, उसके साथ जब हम आ गए हैं, यीशु मसीह के साथ आ गए हैं, उसके पास आ गए, हम जीवित पत्थर बन गए। इस मंदिर का एक एक पत्थर जीवित पत्थर है, जीवन पाए हुए लोग, नया जीवन पाए हुए लोग हैं। यहाँ इफिसी दो में कह रहे हैं, पहले तुम दूर थे मसीह यीशु के लहू के द्वारा, पहले तुम दूर थे मसीह के लहू के द्वारा निकट हो गए हो। नया सृष्टि बन करके हम प्रभु के साथ जुड़ जाते हैं और इतना ही नहीं, आपस में भी जुड़ता, जुड़ जाते हैं। दो का अठारह में लिख रहे हैं, क्योंकि उसी के द्वारा हम दोनों ही एक ही आत्मा में पिता से मुलाकात हो गई, उसके पास पहुँच होती है। दोनों की बात कर रहे हैं हम, दोनों को मतलब अन्य जाति लोग, यहूदी लोग, कितने भी भाषा बोलने वाला क्यों ना हो, सबको परमेश्वर अपने आत्मा से भर देते हैं। एक ही आत्मा से पिता के साथ पहुँच हो जाती है। यीशु मसीह के द्वारा नया जन्म पाए हुए हर एक इस महान महल में, महान इमारत में जुड़ जाते हैं। कोई भी संस्था का क्यों ना हो, जो नया जन्म नहीं पाए हैं, कितने भी बड़े चर्च में रहें, कितने भी दिखने में बहुत सुंदर लगे, वो चर्च नहीं है। जो बाहर की तरफ से जो मंदिर की बातें कर रहे थे, चले लोग मत्ती का चौबीस अध्याय यीशु मसीह के पास आकर के, प्रभु जी देखिए कितना महिमामय मंदिर है करके यीशु बोल रहे थे, इसमें एक पत्थर के ऊपर एक पत्थर भी नहीं रहेगा, सब टूट जाएगा करके भविष्यवाणी बोले थे। क्योंकि यीशु को मालूम है, जब यीशु मसीह को, पवित्र आत्मा को, परमेश्वर को वहाँ जगह नहीं, परमेश्वर का भवन नहीं रहा। आज भी मेरे भाई बहन बच्चे लोग, हम हैं जो जीवित पत्थर है, उस मंदिर का बाग बनेंगे। हम उसके परिवार है, हम उसके राजमहल हैं, हम उसके मंदिर है। इस बातों को हम समझना चाहिए। परमेश्वर पहले हमको एक एक व्यक्ति को अपने साथ मेल मिलाप कराते हैं, फिर आपस में भी, हमारा आपस में भी मेल मिलाप कराते हैं।